Welcome back in our channel. हम आपके लिए आज लेके आए हैं Ignou की SOLVED ASSIGNMENT, जो कि बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए का एक सब्जेक्ट है, BEVAE181 environment, इसके ऊपर है। ये हमने एक स्टूडेंट के लिए लिखी थी। अगर आप भी इसका SOLVED या फिर SOLVED स्कैन कॉपी या फिर हार्ड कॉपी चाहते हैं तो हमें हमारे WhatsApp नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, explain the importance of environment. Okay, so आप देख सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से भी लिख सकते हैं, इसको पास करके, ये भी हाई क्वालिटी की वीडियो है, यहाँ से देख के लिख सकते हैं। या तो अगर इसका SOLVED चाहिए तो हमारे WhatsApp नंबर पे हमें मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए, ये फर्स्ट क्वेश्चन चल रहा है जो कि हमारा 3 पेजेस, इसके हमने टोटल 20 पेजेस लिखी हुई हैं। वन साइड रूल पेपर यूज़ किया हुआ है। ठीक है, ये इसका फर्स्ट का बी पार्ट है, sustainable development is a goal toward which all human society need to be moving. Elaborate the statement, statement को एलेबोरेट करना है 120 वर्ड्स में। तो ये इसका आंसर है। ओके, आप चाहें तो यहाँ से लिख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, या तो हमें हमसे SOLVED लेके भी लिख सकते हैं। ओके, ये हमारा सेकंड क्वेश्चन आ गया, सेवन्थ पेज से स्टार्ट हो गया। Differentiate between the following terms में हमने डिफ्रेंशिएट करना है primary succession and secondary succession को। 4 6 7, राइट, यहाँ पर है, यहाँ से चलेगा सेकंड क्वेश्चन। ओके, आप देख सकते हैं सेकंड क्वेश्चन चल रहा है, एट्थ पेज पे आ गया हम। ये सेकंड क्वेश्चन का बी पार्ट है, direct and indirect use of value of biodiversity. Okay, then इसके बाद, इसके बाद आएगा हमारा थर्ड क्वेश्चन। ये 150 वर्ड्स का लिखना है, व्हाट इज़ बायोडाइवर्सिटी, हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं उसके ऊपर है। आप यहाँ से देख के पास करके वीडियो को समझ सकते हैं। ये 30 पेज की असाइनमेंट है, राइट, 20 नहीं 30 पेज की है, काफ़ी बड़ी असाइनमेंट है क्योंकि ये ना क्वेश्चंस को सब पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। Distinguish between bio, biota of pelagic. Okay, तो आप चाहें तो यहाँ से देख के लिखिए, या इसका SOLVED या ऐसी हमसे बनवाना चाहते हो, इससे भी अच्छी राइटिंग भी मिल जाएगी आपकी। या राइटर पे डिपेंड करती है, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट राइटिंग्स होती है सबकी। जो राइटिंग आपको पसंद आएगी उसमें ही हम आपके असाइनमेंट्स लिखवा देंगे। ओके, देखिए ये रही इसकी डायग्राम एक। ये आ गया हमारा fourth question, how does forest support ecological system, means कि इकोलॉजिकल सिस्टम को फॉरेस्ट किस तरह से सपोर्ट करते हैं। फॉरेस्ट एज ए रिसोर्स, ठीक है, ये हमारा नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन आ गया। India has tremendous potential in non conventional source of energy. ये हमारी tide energy, wind energy, solar energy के बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल में बनाया। फिर हमारा आ गया सेक्शन सेकंड, जिसमें हमको फिफ्टी वर्ड्स में जो टर्म्स हैं उसको डिफाइन करना है। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं। ओके, एजेंडा ट्वेंटी वन क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, हजार्ड वेस्टेज क्या होता है। ओके, ये हमने छोटे छोटे क्वेश्चन किए। और आगे हमारा सेवन्थ क्वेश्चन, लैंडफिल डिस्पोट्स क्या होते हैं, what is acid rain. Acid rain तो जानते ही हैं आप, बस उसके बारे में थोड़ा बहुत लिखना है। और इस तरह से हमारी जो असाइनमेंट्स हैं वो कंप्लीट होने वाली है। देखिए twenty five page, what is environment, ethics क्या होते हैं उसके बारे में बताना है। अगर आप कोई भी सॉल्ट चाहते हो तो बता सकते हैं हमें कमेंट सेक्शन में, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। ये आपकी हेल्प ही हुई है, आप यहाँ से देख लिख सकते हैं, किसी को पे करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इसका सॉल्ट चाहते हैं आपको एक मिनिमम प्राइस पे करना पड़ेगा कंप्यूटराइज्ड कॉपी के लिए। यहाँ से भी देख के लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये देखिए, ये हमारा थर्टी पेज में ये कंप्लीट होता है last question. Okay, thank you. हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें।